Hello everyone, welcome to it's all about economics. मैं सूरज शर्मा। आज के इस लेक्चर में हम देखने का प्रयास करेंगे कि किस तरीके से हम जो है वो Macroeconomics को Microeconomics से अलग कर सकते हैं और किस तरीके से समष्टि या अर्थशास्त्र जो है वो व्यष्टि अर्थशास्त्र से भिन्न है। जैसा कि हम अभी पहले लेक्चर में आपको बताकर आए हैं कि Macroeconomics जो है वो ग्रीक वर्ड मैक्रोस से बना है और जिसका अर्थ होता है लार्ज, विशाल या बड़ा, या आप इसको ब्रॉडर भी बोल सकते हैं। और माइक्रो जो है वो माइक्रोस से बना है और माइक्रोस का अर्थ होता है सूक्ष्म या छोटा। अगर हम पर्टिकुलरली Macroeconomics की बात करें तो Macroeconomics जो है वो इसका संबंध विशाल आर्थिक क्रियाओं से होता है और समष्टिपरक अर्थशास्त्र यानी Macroeconomics में संपूर्ण आर्थिक व्यवस्था का अध्ययन सामूहिक रूप से किया जाता है। सामूहिक रूप से हमारा तात्पर्य एग्रीगेट से है। एग्रीगेट्स यानी वे समूह जो कि एक संपूर्ण अर्थव्यवस्था से संबंधित होते हैं। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया कि किस किस तरीके से हम इन समूहों में नेशनल इनकम को, नेशनल प्रोडक्ट को और नेशनल सेविंग्स, नेशनल इन्वेस्टमेंट्स को सम्मिलित करते हैं। दूसरे शब्दों में अगर हम बोलें तो समष्टिपरक अर्थशास्त्र जो है ये विशाल समूहों यानी ये जो लार्ज एग्रीगेट्स होते हैं, जैसे कुल रोजगार, कुल राष्ट्रीय उत्पादन या आय, सामान्य कीमत स्तर आदि की क्रियाओं का अध्ययन करता है। इसलिए समष्टिपरक अर्थशास्त्र को हम Aggregative economics भी बोलते हैं। यानी इसे आप Aggregative economics या हिंदी में अगर आप बोलें तो आप इसको सामूहिक अर्थशास्त्र भी बोल सकते हैं। समष्टिपरक आर्थिक विश्लेषण इन समूहों के बीच में जो फंक्शनल रिलेशनशिप्स होते हैं उनका अध्ययन भी करता है। यानी इनके बीच में जो फलन संबंध होंगे, जैसे लेट सपोज हम बोलते हैं कि y is equal to C plus I, यानी अगर हम y को बोलें कि ये राष्ट्रीय उत्पादन या राष्ट्रीय आय है तो ये जो है किस पर निर्भर करती है? ये निर्भर करती है आपकी कंजम्पशन पर होने वाले खर्च और इन्वेस्टमेंट पर होने वाले खर्च पर। तो उपभोग व्यय और निवेश व्यय का जोड़ जो है वो हमारा कुल राष्ट्रीय आय या कुल उत्पादन को दिखाता है। तो ये फलनात्मक संबंध है इन एग्रीगेटिव्स के बीच में। So y is the function of C या y is the function of I, ये ऐसा हम लिख सकते हैं, इसे हम बोलते हैं फंक्शनल रिलेशनशिप्स। तो इस संबंध में अगर हम प्रोफेसर बोल्डिंग के वक्तव्य को देखें कि उन्होंने किस तरीके से Macroeconomics को या समष्टि अर्थशास्त्र को परिभाषित किया है, तो वे कहते हैं कि समष्टिपरक अर्थशास्त्र जो है ये व्यक्तिगत मात्राओं का अध्ययन नहीं करता जैसा कि Microeconomics में किया जाता है, बल्कि इन मात्राओं के समूहों का अध्ययन करता है, यानी इनके एग्रीगेट्स का अध्ययन करता है। व्यक्तिगत आयों का अध्ययन नहीं करता, अपितु ये राष्ट्रीय आय का अध्ययन करता है, यानी ये नेशनल इनकम का अध्ययन करता है। व्यक्तिगत कीमतों का अध्ययन नहीं करता, यानी किसी एक पदार्थ की कीमत या किसी एक वस्तु की कीमत या किसी सेवा की कीमत का अध्ययन नहीं करता, बल्कि ये सामान्य कीमत स्तर यानी जो भी जनरल प्राइस लेवल जो मार्केट में प्रिवेल कर रहा होगा, जैसे हो सकता है कि वो होलसेल प्राइस इंडेक्स हो या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो, इनका अध्ययन करता है। ये व्यक्तिगत उत्पादन यानी किसी एक फर्म या किसी एक इंडस्ट्री के उत्पादन का अध्ययन नहीं करता, बल्कि ये राष्ट्रीय उत्पादन का अध्ययन करता है, यानी वो उत्पादन जो देश की या राष्ट्र की समस्त उद्योगों के द्वारा उत्पादन किया गया हो किसी भी एक वर्ष में या किसी एक निश्चित समयावधि में। इसे और अधिक इलेबोरेट करते हुए प्रोफेसर बोल्डिंग ये बोलते हैं कि समष्टिपरक अर्थशास्त्र विषय का वह भाग है जो कि विशाल समूहों यानी जो लार्ज हमारे एग्रीगेट्स हैं उन लार्ज एग्रीगेट्स का अध्ययन करता है और ये औसतों का अध्ययन करता है, उनकी औसतों का समूची व्यवस्था का अध्ययन करता है, उसकी व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन नहीं करता। और प्रोफेसर गार्डनर एकले भी इन इन दोनों प्रकार के अर्थशास्त्रों में अंतर को स्पष्ट करते हैं और वे आ, लिखते हैं कि समष्टिपरक अर्थशास्त्र जो है यानी Macroeconomics जो है ये एक अर्थव्यवस्था में उत्पादन की समस्त मात्रा जैसे चरों का अध्ययन करता है। राष्ट्रीय आय के आकार तथा सामान्य कीमत स्तर से इसका संबंध है। दूसरी ओर अगर हम व्यष्टिपरक अर्थशास्त्र की बात करें तो व्यष्टिपरक अर्थशास्त्र जो है ये उत्पादन के विभिन्न उद्योगों, पदार्थों तथा फर्मों में विभाजन और साधनों का विभिन्न प्रयोगों में आवंटन किस प्रकार से होता है उसका अध्ययन करता है। यानी Microeconomics जो है वो किसी एक इंडस्ट्री या किसी एक फर्म में जो उत्पादन हो रहा है, वहाँ पर जो जिस वस्तु का उत्पादन हो रहा है वो किस कीमत पर हो रहा है इसका अध्ययन करता है, उसका कितना उत्पादन हो रहा है उसका अध्ययन करता है, और इस उत्पादन के लिए जो साधन आवंटित किए जा रहे हैं जैसे पूंजी, श्रम या तकनीक, ये जो साधन आवंटन है वो किस प्रकार से हो रहा है, इसका अध्ययन जो है वो Microeconomics के अंतर्गत किया जाता है। और अगर हम देखें कि समष्टि अर्थशास्त्र किस प्रकार से व्यष्टि अर्थशास्त्र से भिन्न है, तो हमको यहाँ पर ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि ऐसा नहीं है कि Macroeconomics में ही केवल एग्रीगेट्स का अध्ययन किया जा रहा है। एग्रीगेट्स का अध्ययन Microeconomics में भी किया जा रहा है, समूहों का अध्ययन Microeconomics में भी किया जा रहा है। बस केवल अंतर ये है कि जो ये समूह हैं, Macroeconomics के जो समूह हैं, उनका संबंध जो है वो समस्त अर्थव्यवस्था से है, और जो Microeconomics के समूह हैं उनका संबंध डायरेक्टली जो रिलेशनशिप है वो आ, वो Macroeconomics या समूची अर्थव्यवस्था से नहीं है। आ, अगर हम इसे एग्जाम्पल के रूप में देखना चाहें तो हम देख सकते हैं कि व्यष्टि अर्थशास्त्र में अगर हम देखें तो एक उद्योग, कोई भी अगर एक इंडस्ट्री है, एक उद्योग के पदार्थ की कीमत, उसकी प्राइस, उसका उत्पादन, उसका प्रोडक्शन और उसका रोजगार यानी वहाँ पे मिलने वाला एम्प्लॉयमेंट निर्धारण, ये इन सभी संबंधी क्रियाओं का अध्ययन Microeconomics में हम करते हैं। और एक उद्योग में बहुत सारी फर्में होती हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट फर्म्स का जो एग्रीगेट्स होंगे वो इंडस्ट्री के लिए एक के लिए एक समूह का काम करेंगे। तो फर्म्स के अगर हम डिफरेंट प्रोडक्शन को जोड़ दें या फर्म में मिलने वाले डिफरेंट रोजगार को हम जोड़ दें तो वो उस इंडस्ट्री के लिए एग्रीगेट की तरह काम करेगा। लेकिन ये जो एग्रीगेट्स होंगे ये क्योंकि समूची अर्थव्यवस्था से संबंधित नहीं है, इसलिए हम इनको Microeconomics के अंतर्गत अध्ययन करते हैं, और जो समूची अर्थव्यवस्था से संबंधित होंगे उनको हम Macroeconomics के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। इसी प्रकार से एक और एग्जाम्पल को देखा जा सकता है। मान लीजिए कि हम व्यष्टि अर्थशास्त्र की बात कर रहे हैं, तो व्यष्टि अर्थशास्त्र में हम बाजार की मांग और पूर्ति की परस्पर क्रियाओं के द्वारा किसी एक पदार्थ की कीमत को निर्धारित करके देख सकते हैं, और इसके निर्धारण की व्याख्या हम व्यष्टि अर्थशास्त्र में कर सकते हैं। ठीक है। और इसी प्रकार अगर हम एक एक नगर में एक उद्योग में श्रम की मांग और पूर्ति की बात करते हैं तो वो भी एक तरीके की एग्रीगेटिव कॉन्सेप्ट है, वो भी एक तरीके का सामूहिक अवधारणा है, लेकिन उसका अध्ययन भी हम किस में करेंगे, Microeconomics में ही करेंगे। इसका मतलब ये है, सार इसका ये है कि समष्टिपरक अर्थशास्त्र जो है उसमें हम उन समूहों की, उन एग्रीगेट्स की व्याख्या करेंगे जिनका संबंध जो है वो संपूर्ण अर्थव्यवस्था से है, पूरे जो है वो समूची अर्थव्यवस्था से है। अगर हम पर्टिकुलरली Macroeconomics की बात करें तो हम यहाँ लार्ज एग्रीगेट्स की बात करेंगे और उनके उपसमूहों यानी जो उनके सब ग्रुप्स हैं उनकी बात करेंगे। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल दिया आपको, y is equal to C plus I। तो यहाँ पर जो उपभोग व्यय है और ये निवेश व्यय है, ये उपसमूह हैं या सब ग्रुप्स हैं जो आपका मैक्रो इकोनॉमिक एग्रीगेट है जिसको हम बोलते हैं नेशनल इनकम। तो राष्ट्रीय आय जो है वो इन दो उपसमूहों में विभाजित है। वैसे ही अगर हम पूर्ति पक्ष को देखें तो Y is equal to C plus S के द्वारा हम इसको निर्धारित कर सकते हैं, यानी उपभोग पर किया जाने वाला व्यय प्लस बचत, और इन दोनों को अगर हम जोड़ दें तो हमको राष्ट्रीय आय प्राप्त होती है। तो ये जो यहाँ पर उपभोग व्यय है और जो बचत आ, आ, किया गया है जो कि निवेश के रूप में हमको परिलक्षित होगी, ये दो उपसमूह हैं इस राष्ट्रीय आय के। तो Macroeconomics में भी हम सब ग्रुप्स का अध्ययन करते हैं, लेकिन ये जो सब ग्रुप्स होंगे वो आ, किसी तरीके से सब ग्रुप्स होंगे किसके, वो होंगे मैक्रो इकोनॉमिक एग्रीगेटिव्स के। तो ये डिफरेंस है Macroeconomics और Microeconomics में, दोनों में ही एग्रीगेट्स का हम अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन हमको देखना ये है कि इन एग्रीगेट्स का नेचर कैसा है और क्या ये एग्रीगेट्स जो हैं वो संपूर्ण अर्थव्यवस्था से संबंधित हैं या किसी एक फर्म या किसी एक इंडस्ट्री या किसी एक इंडिविजुअल से रिलेटेड है। अब एक अगर सिंपल एग्जांपल अगर हम एक और लें तो हम देखेंगे कि अर्थव्यवस्था में अगर हम देखें तो कुल मजदूरी जो कि आपकी ले सपोज कि हम उसको डब्ल्यू से निर्धारित करते हैं, तो ये हमको ये मजदूरों को मिलने वाली मजदूरी है, और इसमें अगर हम जोड़ दें कुल लाभ को यानी प्रॉफिट्स को, ले सपोज हम प्रॉफिट्स को डिनोट कर रहे हैं पी से, तो ये जो कुल जो मजदूरी है और जो कुल लाभ है जो कि श्रमिकों और जो इन्वेस्टर्स हैं उनके बीच में डिवाइड हो रहा है। ले सपोज हम एक, एक ऐसी इकोनॉमी की बात कर रहे हैं जिसमें एक तरफ जो है वो इंडस्ट्रियलिस्ट है जो कि इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उसको अपने इन्वेस्टमेंट के बदले में प्रॉफिट मिल रहा है, और दूसरी तरफ जो है वो लेबरर्स हैं जो कि अपना वेज के बदले, अपने लेबर के बदले में उनको वेज या मजदूरी मिल रही है। तो अगर हम देखें तो ये भी दो तरीके, ये भी एक तरीके से दो सब ग्रुप्स हैं या उपसमूह हैं कुल राष्ट्रीय आय के। तो राष्ट्रीय आय का बंटवारा इन दो उपसमूहों में हो रहा है, एक तो लेबर और दूसरा कैपिटल इंडस्ट्रियलिस्ट। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो ये दोनों सब ग्रुप्स जो हैं वो Macroeconomics से रिलेटेड हैं, इसलिए इन सब ग्रुप्स या इन एग्रीगेट्स का हम अध्ययन Macroeconomics में करेंगे, ना कि Microeconomics में। और प्रोफेसर एकले इसको जो है वो और ज़्यादा इसको इलेबरेट करते हुए ये बोलते हैं कि समष्टिपरक अर्थशास्त्र में भी हम संपूर्ण अर्थव्यवस्था से छोटे-छोटे समूहों का भी प्रयोग किया जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया ये ये सब ग्रुप्स हैं, ये छोटे समूह हैं, और आ, लेकिन हम देखें इनकी जो प्रकृति होती है वे पूर्ण अर्थव्यवस्था के योग के उपविभाग बन जाते हैं, यानी ये पूर्ण अर्थव्यवस्था है और उसके ये उपविभाग बन जाते हैं। तो इनका अध्ययन हम किसमें करेंगे, Macroeconomics में। जबकि एकले के अनुसार व्यष्टिपरक अर्थशास्त्र भी जो है वो समूहों का अध्ययन कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जो समूह है वो कैसे हैं, ये पूर्ण अर्थव्यवस्था के योग के संदर्भ में या पूर्ण अर्थव्यवस्था के संबंध में नहीं है।
अब इससे आप लोगों को थोड़ा समझ में आ गया होगा कि हमको Macroeconomics की जो हमारी आ, हमारा विषय क्षेत्र क्या है और Microeconomics का विषय क्षेत्र क्या है। और अगर हम इसको और इलेबरेट करना चाहें तो हम ये देख सकते हैं कि व्यष्टिपरक अर्थशास्त्र की विषय वस्तु जो है उसमें पदार्थ तथा साधनों की सापेक्ष कीमतें, यानी कोई एक प्रोडक्ट है, कोई दूस, दूसरा प्रोडक्ट है, इनकी सापेक्ष कीमतें कैसी हैं, इनमें साधन जो हैं उनका जो है उनका जो साधनों का वो किस तरीके से बंटवारा हो रहा है, वितरण कैसे हो रहा है, उन और जिसको हम एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज बोलते हैं, इन सब चीज़ों का अध्ययन हम व्यष्टि अर्थशास्त्र में करेंगे। जबकि समष्टिपरक आर्थिक विश्लेषण में हम जो है वो राष्ट्रीय आय जिसको आप नेशनल इनकम बोलते हैं या रोजगार जिसको आप एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं, इन सब का स्तर कैसे निर्धारित होगा, राष्ट्रीय आय और रोजगार का निर्धारण कैसे होगा, और राष्ट्रीय आय और रोजगार जो है उसमें किन कारणों से जो है वो उच्चावचन आते हैं, इनका अध्ययन किया जाता है। अगर हम देखें तो लॉन्ग टर्म में या दीर्घकाल में जो है वो राष्ट्रीय आय में जो वृद्धि है वो किन तत्वों पर निर्भर करती है, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि डिटरमिन करेंगे कि लॉन्ग टर्म में जो है वो राष्ट्रीय आय में वृद्धि होगी कि नहीं होगी, इन सब का अध्ययन हम समष्टि अर्थशास्त्र में करेंगे। तो मुख्यतः अगर हम देखें समष्टि अर्थशास्त्र की जो का जो स्कोप है वो हमारा आर्थिक क्रियाओं, समस्त आर्थिक क्रियाओं से संबंधित है, लार्ज एग्रीगेटिव से संबंधित है, जिसमें राष्ट्रीय आय, उत्पादन, रोजगार का स्तर, ये सभी सम्मिलित होते हैं। इसके साथ ही साथ इनमें होने वाले उच्चावचन जिसको हम व्यापार चक्र में, यानी जो हम जिसको हम ट्रेड साइकिल्स बोलते हैं या बिजनेस साइकिल्स बोलते हैं, उसका भी जो अध्ययन है वो Macroeconomics के अंतर्गत ही किया जाएगा। ये भी इसका एक प्रमुख विषय क्षेत्र है। इसके साथ साथ जो है ग्रोथ या डेवलपमेंट जिसको आप बोल रहे हैं, हालाँकि दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है और हम देखेंगे बाद में आगे चल के कि ग्रोथ और डेवलपमेंट में, इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में क्या डिफरेंस है वो हम आगे चल के देखेंगे। लेकिन इसका विषय क्षेत्र ये है कि किस तरीके से जो आर्थिक वृद्धि या विकास है उसका निर्धारण कैसे होता है, क्यों जो अलग-अलग देश हैं वो अलग-अलग तरीके से ग्रो करते हैं इकोनॉमिकली, और दोनों और देशों के बीच में जो वो डिस्पैरिटीज़ क्यों हैं, वो सभी चीज़ें हम जो है वो Macroeconomics के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। तो I hope कि इस लेक्चर से आपको समझ में आ गया होगा कि बेसिक डिफरेंस क्या है मैक्रो और Microeconomics के बीच में, समष्टि और व्यष्टि अर्थशास्त्र के बीच में। और नेक्स्ट लेक्चर में हम देखने का प्रयास करेंगे कि प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री और जो समष्टि अर्थशास्त्र है वो आ, किस तरीके से एक दूसरे के साथ साथ चलता है और क्यों जो है वो समष्टि अर्थशास्त्र की ज़रूरत पड़ी और प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों ने की कि कौन सी ऐसी मान्यताएँ थीं जिनकी वजह से Microeconomics के के साथ साथ एक ऐसा कॉन्सेप्ट जो कि Macroeconomics के नाम से जो है जिसका उद्भव हुआ, उसका उद्भव क्यों हुआ, उसको हम जानने का प्रयास करेंगे। Thank you so much.